कामेस निचाचर विर्मनी सिखाप धिंग समाधियानी धम्मपद गाथा कथा नमबर पचास सावित्थी में एक महिला अपने पती के साथ रहती थी चोकि उस समय बहुत सारे मत चलते थे बहुत सारे जो लोग थे वो अपना अध्धन करते थे और जगे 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 उन्होंने विहार बनाए हुए थे और वहाँ पर वो लोगों को सिखाते थे लोग उनके अनुयाई भी थे तो वो जो महिला थी वो किसी और की अनुयाई थी और उसकी जो सिख्षाती उसका पालम करती थी सीखती थी फिर उसने धीरे धीरे चर्चा सुनी कि जो बुद्ध हैं वो बहुत अच्छी सिक्षाइं देते हैं उनकी सिक्षा से घर में सुख सांती आ जाती है और उनकी सिक्षा जो सिखाते हैं वो पूरी की पूरी तरह से संपूर है सम्मा सम है यानि सम्यक सम बोलें या सम्मा सम है तो उसकी जिग्यासा दिन पर दिन बड़ी क्योंकि जो लोग सीखते रहते हैं उनकी एक जिग्यासा होती है कि वो रुकते नहीं है उन्हें जहां भी अच्छा मिलता है वहाँ वो जरूर जाते हैं चाहें वो भले कहीं है और जो लोग सीखते नहीं है सीखने का नाटक करते हैं वो किसी एक सिख्षा की अंदर सिर्फ उसको देखते हैं जो उनके माता पिता ने बताई या जो उन्होंने कहीं पड़ी या जो उन्होंने कहीं देखी जो उनको आदेशित की जाती है कि तुम्हें सर्फ यही सिख्षा सीखनी है और सिख्षा की तरब देखना भी नहीं है मनुस्य का जिग्यासा का सभाव होता है और यही उसको मनुस्य बना के रखता है बाकी जो प्राणी होते हैं, जानवर होते हैं उनका जिग्यासा का सबाब ग्यान के प्रती नहीं होता ये बड़ा basic अंतर है इसलिए जो मनुस्य होता है वो लगातार ग्यान की खोज में रहता है जिग्यासा होने से और जानकारी होने से ही वो देश और वो लोग बहुत ज़दा आगे हैं जो जानकाई लगातार लगातार खोजते रहते हैं और पूरी दुनिया में गूमते रहते हैं वो आज भी पूरी दुनिया पे राज करते हैं, चाये भले ही और वो डायेट राज ना करते हों, उनकी कमपनिया और उनकी एजुकेशन आज भी दुनिया पे राज करते हैं तो उस महिला में बहुत ज़्यादा जिक्या अचा थी कि उस सिक्षा देखे कि क्या सिक्षा बुद्ध की है उसने बुद्ध को अपने यहाँ धंव ज्यान के लिए आमतित किया बुद्ध वहाँ धंव चर्चा के लिए आये धंब चक्चा से पहले जैसा तब बारेवे से पहले या धूप से पहले खाने का होता है पूरा भिक्कुस ने हुआ खाना खाया खाना खाने के बाद उस खाने के फलसरूप यानि जो खाना खाया है उसकी कीमत अदा करनी है और वहाँ उस परिवार की और सारे लोगों को धंब देशना देनी है धंब सिखाना है उनके पसनों के आंसर देने है महाँ उनोंने अपना खाना खाने के बाल उसको पुन्य मोदन बोलते हैं पुलने का मोदन है कि जो आपने खानक लाया उसका अनुमोदन करना है उसको बापिस करना है तो धम जब सिखाने लगे महिला को धम बहुत अच्छा लगा और वो महिला बड़े चेरे से सांथ हुई और बड़े खुश होने लगी ये देखकर उसका जो पती था क्योंकि उसका ध्यान देशना में नहीं था उसका ध्यान इस बात में था कि मैं किसी और का अचेला हूँ मैं किसी और पंथ का मानने बाला हूँ मैं किसी और सिख्षा को जानता हूँ उसी के पट्टिस करता हूँ मेरे गुरू ने कहा है कि यही सिक्षा सबसे बहतर है मेरे गुरू ने कहा है कि कोई और सिक्षा को सुनना भी नहीं है देखना भी नहीं है जिक्र भी नहीं करना है इसी में मरना है इसी में जीना है यह औरत मेरी पत्नी होते हुए मेरी बात नहीं माननी वो वहाँ उस औरत की बहुत बेज़ती करता है अपनी पतनी की बहुत ज़्यादा बेज़ती करता है बिना कारण और बिना बात के ऐसा होने पर वो महिला पूरे भिक्कु संग और भगवान बोद्ध और बाकी जो लोग है उनके सामने बड़ी लज़त और बेज़त महसूस करती है बड़ी मायस हुजाती है बड़ी अफसाब में जाती है उसकी सिति ऐसे हुजाती है टाटो तो खून नहीं भगवान बुद्ध तो मनोचे के सक रहे हैं दुनिया के सबसे पहले और सबसे बड़े आज तक उनके मुकाबले का कोई मनोचे के सक है ही नहीं वो बेसिकली जितने भी है मायंड के साइंटिस्ट रहे हैं क्योंकि मायंड को तो पुरी तसे जानते हैं उन्होंने उसको पारगामी रहे हैं पारगामी का मतला है कि मन की सिति में आरपास देख लेते हैं उन्होंने महिला की पूरी सिती जानी और देखी तब ये गाथा उस महिला के लिए वहां कही जो इस प्रिकार है नै परेसंग विलो मानी नै परेसंग कता कतं अत्नो वै अविक्खे कतानी एकतानी चै नै परेसंग विलो मानी नै माने नहीं परेसंग माने होता है जैसे कहते हैं कि ये परे का आद्मी है या ये परदेशी भी बोलते हैं या ये पराया है इसका मतलब दूसरा या अन्न है और परेसंग का मतलब है दूसरों का यानि दूसरों का विलो मानी विलो मानी का मतलब है पिर्टी कूलता हो यानि कि जो विरोध है जो विलो मिस्थिती है पिर्टी कूलता हो यानि दूसरों की जो पिर्टी कूलता है यानि जो विरोधी उनका सवाब है या जो विरोधी ब परिशानी जो परे यानि के दूसरों का जो होता है कता कतं का मतलब होता है कता और एकत कता माने होता है क्रत किया हुआ और एकत माने होता है जो नहीं किया हुआ है यानि कि जो विरोधी विप्रीत इस्थती है उसमें दूसरों की और जो किसी ने किया या नहीं किया जो दूसरों का है अतनोब वे अवेखे अतनोब का मतलब है खुद को स्वेम को यानि खुद को स्वेम को या खुद का स्वेम का वे माने जैसा या ही अवेखे अवेखे का मतलब होता है आपने देखा होगा पंजावी के अंदर, पंजाब के अंदर कहते हैं वेखले, वेखले, वेखले का मतलब है देखले, या वेख्या, वेख्या के मतलब देख लिया, तो यहाँ यही है वेख्या, यानि कि अवलोकन करना, वेख्या माने अवलोकन करना, देख्या, यह पाली क वो सारा सारा पाली से बना हुआ है विक्खे से अवलोकन करना यानि कि खुद का अवलोकन करे कतानी ए कतानी चै कतानी का मतलब किया हुआ ए कतानी का मतलब नहीं किया हुआ और तो इसका सिंपल सा जो आंसर है यानि सिंपल सा जो इसका व्याख्या है इसकी पूरी पूरी गा या जो विपरीत चीज दोसों ने कही हैं, चाहें वो करी गई हैं या नहीं की गई हैं, जो उन्होंने किया वो या जो नहीं किया वो, उसमें आपको व्याक्षा नहीं करनी है, उसका अबलोकन नहीं करना है, उसमें नहीं जाना है, आपने जो किया है, जो आपने किया है, उस सब्णों में इसपिकार है, दूसरों की पिर्थी कूलताओं पर, दूसरों की गरत एकरत पर नह देखें और अपने ही गरत एकरत का अवलोकन करें, य pronouns उस महिला के लिए है, वो ये कहते हैं कि जो दूसरे लोग है, एक तो यहां ये बात समझें, कि दूसरों का मतलब है चाहे वो पती है चाहे बच्चे है चाहे माता-पिता है चाहे संतान है चाहे बहन है या भाई है सब अलग-अलग इंडूजल है उन्होंने जो किया है उनका वहवार जो भी है उसका जो परणाम आएगा उस कम का परणाम आएगा वो लोग भुखतेंगे जो करेंगे और जो आपके ने किया है उसे आप भुखतेंगे यानि कि जो कम आप अच्छा करेंगे जो कारे आप अच्छा करेंगे उसका लाभानी आपको होगा और जो आपके माता पता पती भेन भाई जरिस्तार जो करेंगे वो उनके लिए होगा तो वो वहाँ समझा रहे हैं कि अगर आपके पती ने आपको दुर्भवार किया या आपकी बेजेती की या आपको कटो सब बोले या कटो सब बोले तो उन्होंने ये करम किया है और इस करम का फल उन्हें ही मिलेगा आपको नहीं मिलेगा आपने जो करम किया है उसका फल आपको मिलेगा इसलिए आप अपना अवलोकन करें अपनी व्याख्या करें अपने आपको देखें दूसरों को ना देखें ये धम में बहुत इस्पष्ट बात है और धम की सबसे बढ़िया बात है कि पिता और पुत्र में बेसक कितना भी प्यार हो, अगर पुत्र अच्छे काम करेगा तो उसका फल उसको मिलेगा, तुरंत मिलेगा और पिता बेसक कितना है अधर्षवादी है अगर वो खराब काम करेगा तो उसका फल उसको मिलेगा पिता पुत्र का प्रेम संबन्ध हो सकता है एक दूसरे को पैदा करना हो सकता है पिता का या पुत्री का या माता का या पुत्र का या माता का पुत्री का हो सकता है कि उन्हें पैदा किया है मगर करम का सद्धान ये कहता है बुद्ध ये बताते हैं कि जो जैसे करम करेगा उसका फल उसको वैसा ही मिलेगा उस फल का असर दूसरे पर नहीं होगा ये धम की सबसे उची बात और सबसे उची गहराई है क्योंकि धम करम कर धान है यानि जो जैसे करम करेगा कम करेगा उसका वैसा ही फल उसको मिलेगा चाहे वो प्राणी है चाहे वो जानवर है चाहे वो मनुष्य है चाहे वो औरत है चाहे आदमी है चाहे वो गरीब है चाहे अमीर है चाहें पड़ा लिखा है, चाहें वो अनपड़ है चाहें वो कहीं रहता है चाहें बुका है, नंगा है, अमीर है जैसे करम करेगा उसका पर वैसा ही मिलेगा एक व्यक्ति का कियाओफल दूसरे पर लागु नहीं होता धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है, ये सभी कॉपीराइट फिरी हैं, आप अपने फेस्बुक पे, कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं, आप यूटूब पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं, इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है, आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम सब का है, हम जो बताते है वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पुझी आपकी है धन्यवाद तम्मं सेनं गच्छामी संगं सरेनं गच्छामी संगं सरेनं गच्छामी तुम्तियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामी तुम्तियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामी तुम्तियं पी धम्मं मरसेनं गच्छामी बूतियं पी दम्मां सर्णं गच्छानी ततियं पी संगों सर्णं गच्छानी दोगियं पी सन्यम सर्णं कच्छामी ततियं पी गुद्धम सर्णं कच्छामी दोगियं पी गुद्धम सर्णं कच्छामी ततियं पी दम्मम सर्णं कच्छामी ततियं पिघंधं सर्णं गच्छामी ततियं पिजंधं सर्णं गच्छामी ततियं पिजंधं सर्णं गच्छामी साथु, साथु, साथु झाल झाल